Hello student, welcome to our YouTube channel. तो आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं बहुविकल्पीय प्रश्न उत्तर से, जो कि चैप्टर वन का है, हमारे पर्यावरण के प्रति अभिरुचियाँ, जो चैप्टर का नाम है कॉन्सर्न्स अबाउट our environment. और आज हम लोग यहाँ से स्टार्ट करेंगे, क्वेश्चन आंसर करेंगे। और तो चलिए स्टार्ट करते हैं MCQ से। तो जो फर्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल के किस स्तर में रेडियो तरंगों का परावर्तन होता है? तो जो राइट आंसर होगा वो है तापमंडल, ठीक है। यहाँ पे स्क्रीन पे नहीं दिख रहा है, मैं स्क्रीन पे क्लिक नहीं हो रहा है, आप लोग राइट आंसर तापमंडल लिख लीजिएगा, जिसको इंग्लिश में थर्मोस्फीयर भी कहा जाता है, ठीक है। सेकेंड वाला जो क्वेश्चन है वो है ओजोन का क्षेत्र वायुमंडल के किस परत में पाया जाता है? तो राइट आंसर होगा स्ट्रेटोस्फीयर। स्ट्रेटोस्फीयर को समताप मंडल भी कहा जाता है। तो यहाँ जो राइट आंसर होगा वो है आ, सब समताप मंडल, ठीक है। यहाँ मैं बड़ा कर देती हूँ, आप लोग को अच्छे से दिखेगा। हाँ, ये अच्छे से दिख रहा है, ठीक है। तो उसके बाद है थर्ड क्वेश्चन, वायुमंडल का सबसे गर्म स्तर कौन सा है? तो सबसे जो गर्म स्तर है वो है तापमंडल, जिसको इंग्लिश में थर्मोस्फीयर भी कहा जाता है। और इनमें से कौन ग्रीन हाउस गैसेस हैं? तो ग्रीन हाउस गैसेस कौन सी है? यहाँ पर हमारा जो ग्रीन हाउस गैस है वो है सी ओ टू, ठीक है। Hydrogen, oxygen, nitrogen, carbon dioxide ये ऑप्शन है, और उसमें हमारा जो राइट आंसर होगा वो है कार्बन डाइऑक्साइड यानी सी ओ टू। सी एफ सी में मौजूद कौन सा तत्व ओजोन को नष्ट करता है? तो सी एफ सी यानी कि क्लोरोफ्लोरो जो कार्बन है उसमें है कार्बन, राइट आंसर होगा कार्बन। पराबैंगनी किरणों के कारण कौन सी बीमारी नहीं होती है? तो पराबैंगनी किरणों के कारण जो कौन सी बीमारी नहीं होती है वो है दमा, ठीक है, जिसको अस्थमा भी कहा जाता है। और सेवन नंबर जो क्वेश्चन है वो है इनमें से कौन परंपरागत ऊर्जा स्रोत है? परंपरागत ऊर्जा स्रोत है यानी कि है हाइडल पावर जिसको कहा जाता है, जल विद्युत ऊर्जा। ये जितना हम लोग खर्च करते जाएंगे उतना ही ये दिन प्रतिदिन ये नष्ट होता जाएगा। मीन्स कि ये जैसे जैसे ख़त्म नष्ट वही ख़त्म या शेष कह सकते हैं, क्योंकि इससे हम लोग विद्युत ऊर्जा प्राप्त करते हैं। उसके बाद है कौन सा ईंधन, कौन सा तत्व जो ईंधन में पाया जाता है इसके उच्च ऊष्मीय मान के लिए आवश्यक है? तो राइट आंसर होगा हाइड्रोजन। हाइड्रोजन का जो ऊष्मीय मान है वो बहुत अधिक होता है, ठीक है। उसके बाद है अंतरिक्ष में नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत कौन सा है? तो वो राइट आंसर होगा आपका सौर ऊर्जा, ठीक है, राइट आंसर होगा सौर ऊर्जा है, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखते हैं क्वेश्चन। उसके बाद का जो क्वेश्चन है वो है अंतरिक्ष में नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत क्या होता है, वो तो हम लोग जान गए, सौर ऊर्जा होता है। उसके बाद है किस ईंधन का ऊष्मीय मान सबसे ज़्यादा होता है? तो वो है मीथेन, ठीक है। आप लोग को स्क्रीन पे दिख रहा होगा, मैं यहाँ पर थोड़ा जूम कर देती हूँ तो अच्छे से दिखेगा, ठीक है।
उसके बाद आता है हम लोग Fillups करेंगे तो Fillups में सबसे पहला जो क्वेश्चन है, आंधी यहाँ पर डॉट दिया गया है, डॉट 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 मंडल में चलती है तो राइट आंसर होगा क्षोभ मंडल जिसको कहा जाता है और जिसको ऐसे ट्रोपोस्फेयर भी कहा जाता है, क्षोभ मंडल, अधोमंडल, परिवर्तन मंडल या फिर ट्रोपोस्फेयर, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा? ट्रोपोस्फेयर, ध्यान से सुनिएगा, ट्रोपोस्फेयर, ठीक है। दूसरा है उल्का पिंड। उल्का पिंड किस मंडल में जलकर समाप्त हो जाते हैं? डॉट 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 दिया गया है, उल्का पिंड डॉट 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 मंडल में जलकर समाप्त हो जाते हैं। तो उल्का पिंड मध्य मंडल में आकर, मेसोस्फीयर में आकर जलकर समाप्त हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद है थर्ड क्वेश्चन है वो समुद्र तल। समुद्र तल पर वायुमंडलीय दबाव का मान कितना होता है? तो वन जीरो वन फोर, ठीक है, one zero one four, one zero one four milli bar, milli bar, ठीक है, यहाँ बार बार आप लोग लिख सकते हैं, one zero one four milli bar. उसके बाद आता है क्या कि क्वेश्चन नंबर है फोर, मध्यम मंडल की ऊंचाई किलोमीटर से इतने किलोमीटर तक है, तो राइट आंसर होगा 80 किलोमीटर टू 90 किलोमीटर यहाँ पर हमारे बुक में दिया गया है, 80 टू 90 किलोमीटर है, ठीक है। फाइव नंबर जो है डॉट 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 मंडल में कृत्रिम उपग्रह चक्कर लगाते हैं, तो किस उपग्रह, किस मंडल में चक्कर लगाते हैं कृत्रिम उपग्रह? तो राइट आंसर होगा मेसोस्फीयर मन, जिसको मध्य मंडल भी कहा जाता है, मेसोस्फीयर, ठीक है। सूर्य की किरणें, सूर्य की डॉट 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 किरणें ओजोन द्वारा अवशोषित होती हैं, तो सूर्य की किरणें, कौन सी किरणें अवशोषित होती हैं ओजोन के द्वारा? तो वो है पराबैंगनी किरणें, जिनको अल्ट्रावायलेट रेज भी कहा जाता है। सेवन नंबर है ध्रुवीय ज्योति किस मंडल में देखा जाता है? ध्रुवीय ज्योति डॉट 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 मंडल में देखा जाता है, तो ध्रुवीय ज्योति देखा जाता है हमारा आयन मंडल में, जिसको आयनोस्फीयर भी कहा जाता है, तापमंडल भी कहा जाता है, ठीक है। ये कंफ्यूजन मत, कंफ्यूज मत होइएगा क्योंकि आयनोस्फीयर को ही तापमंडल कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद है एट नंबर, ऊंचाई पर जाने से वायु दाब क्या हो जाता है? कम हो जाता है, ठीक है। फिर नाइन नंबर है डॉट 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 और गैसेस, ग्रीन हाउस गैसेस हैं, तो C O two, C O two और मीथेन ग्रीन हाउस गैसेस हैं। दस नंबर है एक गैर नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है, तो वो है सौर ऊर्जा है, राइट आंसर होगा। एलेवन नंबर है सोलर सेल ऊर्जा को, ऊर्जा को बदलता है, यानी कि solar cell dot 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 solar cell सूर्य की विकिरण ऊर्जा को, ठीक है, लिखिएगा, सोलर सेल सूर्य की विकिरण ऊर्जा को किसमें बदलता है? ऊष्मीय ऊर्जा में बदलता है, कन्वर्ट करता है, ठीक है। ट्वेल्व नंबर का होगा बायोगैस का मुख्य उत्पादन क्या है? तो बायोगैस का मुख्य उत्पादन है आ, मीथेन सी एच फोर, ठीक है।
ये हो गया। I hope so आप लोगों को फिलअप्स में कोई दिक्कत नहीं हुआ है। फिर हम लोग जो राइट आंसर करेंगे, आ, सी नंबर अति लघु उत्तरीय प्रश्न उत्तर है, very short type question question answer, तो वो करेंगे। तो ये भी थोड़ा थोड़ा ही है, तो मैंने इसको स्क्रीन पे लिखा नहीं है, मैं बोल देती हूँ, आप लोग को अच्छे से समझ में आ जाएगा, तो आप लोग ध्यान से सुनिएगा। जो फर्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो राइट आंसर होगा छः जून को मनाया जाता है, ठीक है। दूसरा नंबर है क्वेश्चन का है कि वायुमंडल में ऑक्सीजन का आयतन के अनुसार कितना प्रतिशत है? तो है twenty point nine nine percent है, ठीक है। आप लोग ध्यान से सुनिएगा, मैं स्क्रीन पे नहीं लिख रही हूँ, twenty point nine nine percent है, ठीक है। उसके बाद थर्ड नंबर क्वेश्चन है, ओजोन का सूत्र क्या होता है? ये हम लोग सभी जानते हैं, ओजोन का सूत्र होता है ओ थ्री, ठीक है। उसके बाद है फोर्थ नंबर है, आ, मौसम संबंधी घटनाएँ किस मंडल में होती हैं? तो राइट आंसर होगा क्षोभ मंडल में होती है। क्षोभ मंडल यानी कि मौसम संबंधी जो जितनी घटनाएँ होती हैं वो परिवर्तन मंडल, अधोमंडल, क्षोभ मंडल या फिर ट्रोपोस्फियर एक ही नाम है, ठीक है। उसके बाद आता है जिन जिन ऊर्जा स्रोतों का उपयोग बार-बार होता है उन्हें हम क्या कहते हैं? तो जिन ऊर्जा स्रोतों का बार-बार उपयोग होता है उसको हम लोग नवीकरणीय ऊर्जा कहते हैं या नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज भी कहा जाता है, ठीक है। और तो जो जिन ऊर्जा स्रोतों का उपयोग बार बार होता है उन्हें हम लोग नवीकरणीय ऊर्जा कहते हैं, नॉन कन्वेंशनल कहते हैं, नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज कहा जाता है। द्रव और गैस ईंधन में किसका ऊष्मीय मान सबसे ज़्यादा होता है? तो सबसे ज़्यादा जो ऊष्मीय मान होता है यानी कि कैलोरीफिक वैल्यू जिसको कहा जाता है वो है गैस का सबसे ज़्यादा होता है। लाइक फॉर एग्जांपल जैसे कि हम लोग एलपीजी और सीएनजी, एलपीजी पर हम लोग खाना बनाते हैं तो इसका ऊष्मीय मान यानी कैलोरीफिक वैल्यू बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। और सेवन नंबर है, जीवाश्म ईंधन के कारण कौन सा गैस वैश्विक उष्णता का खतरा पैदा करती है? आ, तो ग्रीन हाउस जीवाश्म ईंधन के कारण कौन सी गैस होती है? सी ओ टू है और सी एच फोर है। सी ओ टू यदि जीवाश्म ईंधन अच्छे से बर्न ना होता है तो वही क्या करता है, सी ओ टू फिर बाद में कन्वर्ट होकर सी ओ बन जाता है, कार्बन मोनोऑक्साइड, जो कि गंधहीन गैस है और बिल्कुल समझ में नहीं आती है, और इससे क्या हो सकती है, दम घुटने के कारण हम लोग मीन्स कि हम लोग बहुत ज़्यादा प्रभावित होते हैं और मर भी जाते हैं बहुत सारे, इसको जहरीली गैस भी कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद एट नंबर है, गोबर गैस से, गोबर से प्राप्त गैस ईंधन का नाम क्या है? तो उसको हम लोग बायोमास एनर्जी कहा जाता है, बायोमास।
ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत है। अभी बायोमास का बहुत अच्छे से यूज़ किया जा रहा है गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोतों में। तो ये हमारा जो हमने किया अभी MCQ, Fillups और VSA यानी very short type with question with answers किया। I hope so कि आप लोग को अच्छे से समझ में आया होगा। यदि आप बोल आप लोगों को कुछ प्रॉब्लम होता है लघुत्तरीय प्रश्नों में तो मैं उसको भी लेकर आऊँगी। बस आप कमेंट में मुझे ज़रूर कहिएगा, तब मैं लेके आऊँगी, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को बहुत छोटे छोटे प्रश्नों में प्रॉब्लम होती है, ठीक है। तो आप लोग हमारे इस चैनल को देखिए और शेयर करिए ताकि और भी बच्चों को लाभ मिल सके। ओके, तो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक अपना ध्यान रखिए। Thank you, bye bye.